आप सभी लोगों का स्वागत है एक बार फिर से KJ CLASSES के यूट्यूब चैनल पर। थंबनेल आपने बिल्कुल सही पढ़ा, ये अभी 28 दिसंबर को एक NOTIFICATION आई है और ये NOTIFICATION इतनी खतरनाक है। सर खतरनाक क्यों कह रहे हैं इस NOTIFICATION को? जरा आप इस NOTIFICATION का सेक्शन देखिए। इस NOTIFICATION में सेक्शन 168 ए में इन्होंने क्या बोला है, इन्होंने डेट बढ़ा दी है। किस चीज़ की डेट बढ़ा दी? इन्होंने डेट बढ़ाई है नोटिस देने की। इन्होंने डेट बढ़ाई है नोटिस देने की। सर क्या मतलब हुआ? यहां पर तो लॉ में लिखा हुआ है ऑर्डर, ऑर्डर पास करने की डेट बढ़ाई है। यही मैं आपको समझाना चाह रहा हूं। इन्होंने NOTIFICATION में लिखा है कि जो सेक्शन 73 सब सेक्शन 10 में जो हम ऑर्डर पास कर सकते हैं उसकी हम डेट बढ़ा रहे हैं। पहले 18-19 के ऑर्डर पास करने की डेट 31 मार्च थी। 18-19 के ऑर्डर पास करने की डेट 31 मार्च 2024 थी। अब इसे बढ़ाकर एक महीने से बढ़ा दिया। तो इसका मतलब क्या है, अगर 31 मार्च ऑर्डर पास करने की डेट थी तो जितने भी सारे ऑफिसर्स थे सबको नोटिस देना था 31 दिसंबर 2023 तक। लेकिन अब वो नोटिस इशू कर सकते हैं कब तक? इकतीस जनवरी, 31 जनवरी 2024 तक। भैया ये डेट क्यों बढ़ाई है आपने? आप ऑफिसर को टाइम दे रहे हो कि चलो कोई बात नहीं, 31 दिसंबर तक बहुत काम है, मत दो नोटिस, अभी ऐसा कर लो आप ना अपने ऑर्डर पास कर लो 17-18 के, और एक महीने के अंदर सारे असेसियों को नोटिस दे देना। अरे भाई जब सेक्शन 73 में किसी चीज की टाइम लिमिट लिखी गई, पहले तो आपने उसे 2022 में बढ़ाया, फिर उसके बाद आपने क्या करा, उसके बाद आपने उसे 31 मार्च 2023 को बढ़ाया, उसके बाद आप उसे अब बढ़ाए जा रहे हो। तो ये कोई तरीका है? आपने हमारी 16/4 की जो टाइम लिमिट है आईटीसी लेने की, उसे तो एक बार भी नहीं बढ़ाया, और आप यहाँ पर नोटिस इशू करने की, ऑर्डर इशू करने की डेट को बढ़ाए जा रहे हो। क्या ये सही है या गलत है? मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताओ क्या ये चीज़ सही है या गलत है। भैया सरासर गलत है। ये एक तरफा चीजें हो रही हैं कि डिपार्टमेंट के पास समय नहीं है तो वो टाइम बढ़ाया जा रहा है, और वो भी कौन से सेक्शन में? सेक्शन 168 है। जब आप सेक्शन 168 ए को पढ़ोगे तो इसमें लिखा हुआ है कि भाई अगर कंडीशंस ऐसी हैं, अगर कंडीशंस ऐसी हैं जहां पर बहुत ज्यादा दिक्कत है कि मतलब कि इंडिया पाकिस्तान का युद्ध हो गया, इस तरह की सिचुएशन है, महामारी फैल गई, ठीक है ना, बाढ़ आ गई, इस तरह की सिचुएशन है, तब तो ये डेट बढ़ा सकते हो। और अगर डेट बढ़ानी ही है तो एक तरफा क्यों बढ़ा रहे हो?
आप असेसी को भी बोल दो ना कि 16/4 की टाइम लिमिट बढ़ गई, तुम क्रेडिट ले सकते हो बाद में। आप ये चीज असेसी के लिए भी तो बोलो, दिक्कतें एक तरफा थोड़ी हैं। तो यहाँ पर डिपार्टमेंट ने, गवर्नमेंट ने जो ये NOTIFICATION निकाली है, मेरे हिसाब से सरासर गलत है। ऐसे ही एक NOTIFICATION 31 मार्च 2023 में आई थी, तो भाई उस NOTIFICATION के खिलाफ हमारे जो वकील साहब हैं अविनाश पोदार जी, उन्होंने हाई कोर्ट में इसे बोला, अरे भाई साहब कर क्या रहे हो, असेसी को वैसे ही मार दे रहे हो तुम। तो हाई कोर्ट में उन्होंने इस NOTIFICATION को चैलेंज किया। इस NOTIFICATION को चैलेंज करके ये बोला कि आप असेसी के साथ ऐसा, ठीक है ना, सौतेला व्यवहार नहीं कर सकते कि जो लॉ में टाइम लिमिट लिखी हुई है नोटिस देने की, ऑर्डर पास करने की, आप उसे बढ़ा नहीं सकते। ये NOTIFICATION ही गलत है, आप सेक्शन 168 ए में इस तरह की NOTIFICATION नहीं ला सकते। अब इस पर जो गुजरात हाई कोर्ट है वो बिल्कुल सख्त है, कह रहा है भाई बात तो सही है, भाई बात तो सही है इनकी भी कि ऐसा थोड़ी है कि ऑफिसर की बार-बार टाइम लिमिट बढ़ाते रहेंगे। अब अगर इस चीज को समझो, अगर हाई कोर्ट ने, अगर हाई कोर्ट ने फेवर में डिसीजन दे दिया और कहा कि नहीं भाई साहब ये जो NOTIFICATION आई थी कि भाई आप नोटिस और भेज सकते हो बाद में भी, जो टाइम लिमिट 73 में लिखी हुई है उसके बाद भी, तो क्या होगा? ये जितने भी नोटिस इशू किए गए हैं या जितने भी ऑर्डर पास किए गए हैं 17, 18, 18, 19 के लिए, क्या ये सब बेकार नहीं हो जाएंगे? तो क्या गवर्नमेंट को इस पर सोचना नहीं चाहिए कि अगर कोई मैटर हाई कोर्ट के पास चल रहा है तो उस पर कुछ ना कुछ क्लैरिफिकेशन ला कर दे। अभी तो हाई कोर्ट में जो हमारे अविनाश पोदार जी है वो 31 मार्च की NOTIFICATION को ही लेके गए हैं और अब ये वाली NOTIFICATION एक और आ गई। ये तो सरासर बेईमानी हो रही है, ये तो सरासर गवर्नमेंट बेईमानी कर रही है, असेसी के अगेंस्ट हो रहा है। तो भैया मेरे हिसाब से ये वाली NOTIFICATION को भी कोई ना कोई एडवोकेट साहब, कोई ना कोई, अ, असेसी चैलेंज करेगा हाई कोर्ट में, सुप्रीम कोर्ट में। और जब ये चीजें चैलेंज होगी तो ये पूछा जाएगा, ये पूछा जाएगा गवर्नमेंट से कि भाई ऐसा क्यों कर रहे हो, एक तरफा डिसीजन क्यों कर रहे हो, और अगर आप ऐसा कर रहे हो तो 16/4 में भी फेवर दे दो। तो NOTIFICATION आ गई है सर, अब हमें, हमें क्या करना है, क्या हमें नोटिस का रिप्लाई देना है या नहीं देना, क्या ऑर्डर के अगेंस्ट अपील करनी है या नहीं करनी? भाई करनी है तुम्हें, तुम तो क्या करोगे, गवर्नमेंट से कोई जीत सकता है? तो भाई जो वकील साहब लड़ाई लड़ रहे हैं उन्हें अपनी लड़ाई लड़ने दो, लेकिन तुम ये मत सोचना कि ये NOTIFICATION ही गलत है। वैसे तो लॉजिकल ये गलत है, लेकिन लॉ में आ गई है NOTIFICATION तो हमें इसका सम्मान करना पड़ेगा। जब तक हाई कोर्ट सुप्रीम कोर्ट इसे कहते नहीं है कि ये NOTIFICATION गलत है। तो अगर आपको कोई नोटिस आ रहे हैं 31 दिसंबर के बाद भी इकतीस जनवरी तक आ रहे हैं कोई नोटिस अट्ठारह उन्नीस के, तो उनका रिप्लाई करना। हाँ, लेकिन रिप्लाई में ये चीज़ लिख देना, रिप्लाई में ये चीज़ लिख देना कि भाई इसकी जो टाइम लिमिट थी ये एक्सपायर हो चुकी है और जो इकतीस मार्च को NOTIFICATION आई थी और ये जो अट्ठाईस दिसंबर को नोटिस NOTIFICATION आई है ये वैलिड नहीं है लॉ में। और साथ में और साथ में इस गुजरात हाई कोर्ट की जजमेंट की कॉपी भी लगा देना कि भाई इस हाई कोर्ट की जजमेंट में ये चीज़ अभी अंडर डिस्कशन है कि ये नोटिस वैलिड होंगे, ये ऑर्डर वैलिड होंगे या नहीं। तो ये वाले पॉइंट्स को अपने जितने भी रिप्लाई आप कर रहे हो उसमें सब में ये मेंशन करना है। और हाँ, अगर आप अच्छी तरीके से रिप्लाई करना चाहते हैं, अगर आप अच्छी तरीके से रिप्लाई करना चाहते हैं तो हमारा GST का अर्जुन कोर्स आ रहा है, इसे ज्वाइन कर लो। इसमें हम आपको नोटिस रिप्लाई कैसे करते हैं, अपील फाइल कैसे करते हैं, ये सारी चीज़ें इसके अंदर बता देंगे। और अगले छः महीने, अगले छः महीने तुम्हारे लिए बड़े ही कठिन है, क्योंकि देखो सत्रह अट्ठारह के जो ऑर्डर आ चुके उनकी अपील करनी है, अट्ठारह उन्नीस के जो नोटिस आ चुके उनका रिप्लाई करना है, उन्नीस बीस के जो नोटिस आएंगे उनका रिप्लाई करना है। तो अगले सात आठ महीने आपका लिटिगेशन ही चलने वाला है। तो लिटिगेशन करने के लिए लॉ की नॉलेज बढ़ा लो, कोर्स के अंदर ज्वाइन कर लो, ऐप को Download कर लो। वीडियो आपको कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बताइएगा। इस वीडियो को देखने के लिए आपका दिल से धन्यवाद करता हूँ। Thank you for watching.